हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह आप सभी लोगों का WisdomHub Study पर स्वागत करता हूं इस वीडियो सीरीज में, जिसमें हम देखते हैं मध्यप्रदेश एक परिचय। तो उसी क्रम में यह दूसरा वीडियो है। पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि मध्यप्रदेश के गठन की प्रक्रिया क्या रही, कैसे उसका गठन किया गया। इसके साथ साथ हमने सारे संभाग देखे हैं, संभागों में कौन कौन से जिले हैं, ये सारे फैक्ट देखे हैं। अब इस वीडियो में हम क्या देखेंगे, तो देखिए इस वीडियो में हम देखेंगे मध्यप्रदेश के सबसे महत्वपूर्ण फैक्ट समझेंगे हम। फिर मध्यप्रदेश के फैक्ट के साथ हम ये समझेंगे कि इसमें सबसे बड़े जिला कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से, सबसे छोटा जिला कौन सा है, तहसील कौन सा सबसे छोटा है, तहसील कौन सा सबसे बड़ा है। फिर मध्यप्रदेश की साक्षरता से संबंधित जो भी फैक्ट है वो जानेंगे हम। 2011 की जनगणना के आधार पर महिलाओं की क्या स्थिति है यहाँ पर वो जानेंगे जनगणना के आधार पर। फिर इसके साथ साथ यहाँ पर लिंगानुपात क्या है जनगणना के आधार पर, ये सारी चीज़ों को हम देखेंगे इस वीडियो के अंतर्गत। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मध्यप्रदेश का उपनाम जो है वो अन्य इसके कई नाम हैं, जैसे कि हृदय प्रदेश है, सोयाबीन प्रदेश है, नदियों का मायका है और टाइगर स्टेट है। तो देखिए हृदय प्रदेश इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये पूरे भारतवर्ष के बीच में है आता है ये। सोयाबीन प्रदेश इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन किया जाता है। नदियों का मायका इसलिए कहा जाता है क्योंकि भारतवर्ष के जितने भी सारे राज्य हैं यहाँ पर 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश, तो नदियाँ सबसे ज़्यादा मध्यप्रदेश से निकलती है, उनका ओरिजिन पॉइंट मध्यप्रदेश में, इसलिए यहाँ पर नदियों का मायका कहा जाता है। टाइगर स्टेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइगर मध्यप्रदेश में ही पाए जाते हैं। दूसरे नंबर पर कर्नाटक आता है और तीसरे नंबर पर यहाँ पर आप देखेंगे तो उत्तराखंड है। मध्यप्रदेश राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को किया गया था। इसके बाद इसका फिर से पुनर्गठन किया गया 1 नवंबर 2000 को, जब मध्यप्रदेश से आप देखेंगे तो छत्तीसगढ़ राज्य को अलग कर दिया गया था। तो मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों ही राज्य मिलकर के अपना जो स्थापना दिवस है 1 नवंबर को मनाते हैं। इसके बारे में मैंने पहले वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया हुआ है। फिर मध्यप्रदेश का जो नामकरण है किसने किया, तो मध्यप्रदेश का जो नाम है, जो आज आप मध्यप्रदेश देखते हैं, इसका नाम पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया था, जो कि तत्कालीन समय में भारत के प्रधानमंत्री थे। मध्यप्रदेश का कुल क्षेत्रफल कितना है, तो 3,08,252 वर्ग किलोमीटर का पूरा क्षेत्रफल है। आप जनसंपर्क की वेबसाइट पर जाकर के देखेंगे तो यहाँ पर 3,08,000 है। तो इन दोनों में से कोई से भी आंकड़ा आता है तो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। फिर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूरे भारतवर्ष में कौन सा नंबर आता है मध्यप्रदेश का, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का पूरे भारतवर्ष में दूसरा रैंक आता है। और पहले नंबर पर कौन आता है, तो पहले नंबर पर राजस्थान आता है। तो जब से 1 नवंबर 2000 से छत्तीसगढ़ को मध्यप्रदेश से अलग कर दिया गया, तब से यह दूसरे नंबर पर आ गया। देश के कुल क्षेत्रफल का कितना हिस्सा मध्यप्रदेश का है, तो देश के कुल क्षेत्रफल का यदि हम बात करें मध्यप्रदेश के क्षेत्रफल में, तो ये 9.38% का हिस्सा मध्यप्रदेश का पूरा क्षेत्रफल आता है, जो कि अपडेट है twenty ninth of December 2019 तक की बात कर रहा हूँ मैं। अगर हम मध्यप्रदेश के भौगोलिक स्थिति की बात करें तो देखिए ये मध्यप्रदेश का नक्शा कुछ इस प्रकार से बना होता है। आप इसको रैंडम, अ, मान सकते हैं, इतना भी देखिए ये मध्यप्रदेश का नक्शा कुछ इस प्रकार से होता है। तो ये वाली लाइन की बात करें और ये वाली लाइन की, तो देखिए जब इस प्रकार हम देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे तो 29 दस मतलब इक्कीस डिग्री छः सेकेंड का यहाँ पर इसका ये वाला पॉइंट होता है यहाँ पर। फिर ऊपर जा कर के देखते हैं आप जो इसका अक्षांश होता है उत्तरी अक्षांश, तो उत्तरी अक्षांश यहाँ पर आ जाता है, आप यहाँ पर पाएंगे तो 26 डिग्री 30 सेकेंड कुछ इसी प्रकार से इसका अक्षांश हो जाता है। और देशांतर की अगर हम बात करें हम पूर्वी देशांतर की, तो देखिए पूर्वी देशांतर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ से आप जब इसको मेजर करेंगे तो आप यहाँ पर पाएंगे कि ये वाला जो इसका हिस्सा आता है यहाँ पर, इसको 74 डिग्री 9 सेकेंड पर आकर के आता है। और फिर ये वाला जो इसका हिस्सा है पूरा जो पूर्वी क्षेत्र का इसका, ये आ जाता है यहाँ पर बयासी डिग्री चौरासी सेकेंड। कुछ इस प्रकार से इसका मापन किया जाता है। तो देखिए दोस्तों ये मापन कैसे किया जाता है, तो देखिए मैं आपको यहाँ पर स्पष्ट बता देता हूँ कि जैसे कि आप मान के चलिए कि ये भारत का ये पूरा का पूरा क्या है, क्वाड्रेंटल है। ये तो यहाँ पर फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है और फोर्थ है। भारत कहाँ पर आता है, भारत इस हिस्से में आता है यहाँ पर। तो इसी हिस्से में जब ये आप देखेंगे तो मध्यप्रदेश भी आ जाता है भारत के मुख्य हृदय में। तो ये वाला हिस्सा जो देखेंगे तो इस ये ऊपर हो जाता है, नॉर्थ हो जाता है, और ये साउथ हो जाता है, और ये ईस्ट हो जाता है, और ये वेस्ट हो जाता है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो कहीं पर आकर के यहाँ पर ब्रिटेन होता है, ठीक है। तो ब्रिटेन होता है ना, तो ब्रिटेन को यहाँ पर एक रेफरेंस मान करके सारे डायरेक्शन को यहाँ पर देखा जाता है। तो इस लाइन से आप देखेंगे तो इस लाइन से ये कहाँ पर आ रहा है, ये पूर्वी दिशा में आ रहा है। तो इसलिए जो आप ये देखते हैं ना पूर्वी देशांतर, तो ये पूर्वी देशांतर इस प्रकार से मापन किया जाता है। और फिर हम जब अक्षांश की बात करते हैं तो ये देखिए ये पूरा अक्षांश रेखा है, ये ये वाला इस लाइन को हम देशांतर रेखा कहते हैं और इस लाइन को हम अक्षांश रेखा कहते हैं। तो यहाँ पर जब आप इस लाइन को देखते हैं तो आपको ये पान देखते स्पष्ट रूप से होता है कि उत्तरी मतलब ये वाला दिशा से जब ऊपर की तरफ जाते हैं तो नॉर्थ कहलाता है, इसे उत्तरी कहा जाता है। तो ये जो उसका डायमेंशन हो जाता है कैसे हो गया, इस रेखा से इस तरफ और इस रेखा से इस तरफ, इस प्रकार से इसका मापन किया जाता है। चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो पूर्वी से लेकर के मतलब पूर्व से लेकर के पश्चिम तक की दूरी कितनी है मध्यप्रदेश की, तो देखिए मध्यप्रदेश का जो मैंने आपको बताया था मैप, कुछ इस प्रकार से आप मान के चलिए कि ये मध्यप्रदेश है। तो मध्यप्रदेश की जगह हम बात करें तो ये क्या हो गया आपका ईस्ट हो गया, ये आपका वेस्ट हो गया, ये आपका नॉर्थ हो गया और ये आपका साउथ हो गया। तो जब ये बात करते हैं हम तो पूर्व से पश्चिम की ओर मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक अगर हम बात करें तो ये कितना आता है, यह आ जाता है आपका 870 किलोमीटर का इसका दायरा। ये देखिए ये 870 का आ जाता है। और जब आप नॉर्थ टू साउथ की तरफ आते हैं मतलब ऊपर से नीचे की तरफ जब आते हैं तो ये आ जाता है 605 किलोमीटर का आ, मतलब लंबी पट्टी आ जाती है। तो इस प्रकार से इसका जो पूरा क्षेत्र है वो फैला हुआ है, मतलब इसका जो दो पट्टियां हैं उत्तर और पूर्व की, पूर्व से लेकर के पश्चिम तक की और उत्तर से लेकर के दक्षिण तक की, इस प्रकार से इसकी फैली हुई हैं।
फिर मध्यप्रदेश की यदि हम जलवायु की बात करें तो जलवायु किस प्रकार का है, तो मध्यप्रदेश का जो जलवायु है वो है यहाँ पर समशीतोष्ण मानसूनी, जिसे हम यहाँ पर इंग्लिश में कहते हैं टेम्परेट मानसून। तो टेम्परेट टाइप का यहाँ पर मानसून पाया जाता है। राज्य राज्य की सीमा से लगे प्रदेशों की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम पाते हैं कि उत्तर में ये उत्तर प्रदेश से लगा हुआ है, दक्षिण में ये महाराष्ट्र से लगा हुआ है, पूर्व में देखेंगे आप तो ये छत्तीसगढ़ से लगा हुआ है और पश्चिम में आप देखेंगे तो ये गुजरात से लगा हुआ है। तो ये देखिए आपके सामने मैप दिखाई दे रहा है। तो मैप में जब आप समझने की कोशिश करिएगा जिस प्रकार से मैं राज्यों का नाम के साथ साथ यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊँगा कि किस प्रकार से ये किस राज्य के साथ इसके कौन से ज़िले टच में होते हैं, क्योंकि इससे संबंधित भी प्रश्न पूछे गए हैं। mppsc ने पिछले 2017 में जब एग्ज़ाम हुआ था तो उसमें प्रश्न भी पूछा था। तो देखिए यहाँ पे हम समझने की कोशिश करें कि मध्यप्रदेश के जो तेरह ज़िले हैं ये उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा बनाते हैं। तो मध्यप्रदेश के जो तेरह ज़िले कौन कौन से हैं जो कि उत्तर प्रदेश से सीमा बनाते हैं, आप मैप में ध्यान से देखिएगा, मैं आपको बताऊँगा। तो देखिए यहाँ पे जो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा बनाने वाले राज्य कौन से हैं, जिले कौन कौन से हैं राज्य के, तो यहाँ पे मुरैना है, भिंड है, दतिया है, शिवपुरी है, अशोकनगर है, सागर है, टीकमगढ़ है, निवाड़ी है जो कि अभी नया जिला बना है, फिर छतरपुर है, पन्ना है, सतना है, रीवा है और सिंगरौली है। तो ये वाले जो राज्य जिले हैं ये सारे किसके साथ बनाते हैं सीमा, ये बनाते हैं उत्तर प्रदेश के साथ। अब हम बात करते हैं राजस्थान के साथ। तो देखिए राजस्थान के साथ आप देखेंगे तो राजस्थान के साथ कितने दस जिले ऐसे हैं जो सीमा बनाते हैं, बॉर्डर बनाते हैं। तो वो कौन कौन से जिले हैं, मुरैना है, श्योपुर है, शिवपुरी है, गुना है, राजगढ़ है, आगर मालवा है, रतलाम है, मंदसौर है, नीमच है और झाबुआ है। ये जिले जो हैं ये राजस्थान के साथ सीमा बनाते हैं। फिर यहाँ पर आप देखेंगे तो महाराष्ट्र के साथ कितने ज़िले सीमा बनाते हैं, तो महाराष्ट्र के साथ यहाँ पर बनाते हैं नौ ज़िले। वो कौन कौन से नौ ज़िले हैं, तो यहाँ पर देखेंगे तो आप अलीराजपुर है, बड़वानी है, खरगोन है, खंडवा है, बुरहानपुर है, बैतूल है, छिंदवाड़ा है, सिवनी है और बालाघाट है। फिर यहाँ पर छत्तीसगढ़ के साथ यहाँ पर देखेंगे तो आप छः ज़िले ऐसे हैं जो कि सीमा बनाते हैं। कौन कौन से हैं, बालाघाट है, डिंडोरी है, अनूपपुर है, शहडोल है, सीधी है, सिंगरौली है। और गुजरात के साथ दो ज़िले सीमा बनाते हैं, वो कौन से हैं, झाबुआ है और अलीराजपुर है। तो ये ज़िले जो है राज्य के साथ सीमा बनाते हैं, तो ये भी हमें याद रखना होगा क्योंकि एग्जाम में इससे संबंधित प्रश्न पूछे जा चुके हैं। अब चलिए अब हम बात करते हैं मध्यप्रदेश के सबसे छोटे, सबसे बड़े, सबसे पूर्वी, सबसे दक्षिणी, सबसे पश्चिमी, सबसे उत्तरी कौन कौन से ज़िले हैं इनके बारे में। तो देखिए राज्य की जो सर्वाधिक सीमा लगती है वो उत्तर प्रदेश के साथ लगती है, जैसे कि मैंने बताया आपको तेरह ज़िले उसके साथ सीमा बनाते हैं। राज्य की न्यूनतम सीमा किसके साथ बनती है, तो न्यूनतम सीमा गुजरात के साथ, जिसमें से दो ज़िले सीमा बनाते हैं, झाबुआ और अलीराजपुर।
फिर राज्य का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? तो सबसे उत्तरी जिला की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आ जाता है मुरैना, जो कि सबसे ऊपर आ जाता है। फिर राज्य का सबसे दक्षिणी जिला कौन सा है? तो राज्य का सबसे दक्षिणी जिला आप अगर बात बात करेंगे तो ये आ जाता है बुरहानपुर आ जाता है, जिसे आप मैप में देख सकते हैं। फिर राज्य का सबसे पूर्वी जिला सिंगरौली आ जाता है। राज्य का सबसे पश्चिमी जिला अलीराजपुर आ जाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा है। फिर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला दतिया है। फिर क्षेत्रफल की दृष्टि से देखिए ये दतिया जो था ना वो बदल गया है, पहले दतिया था लेकिन जब से निवाड़ी जिला बना है अक्टूबर 2017-18 में, उसके बाद से निवाड़ी जिला हो गया है, ये आपको याद रखना है। फिर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा तहसील कौन सा है? तो ये छिंदवाड़ा है। जिला भी सबसे बड़ा है और तहसील भी सबसे बड़ा छिंदवाड़ा है। फिर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा तहसील कौन सा है? तो रौन और भिंड है जो सबसे छोटे जिले हैं। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला इंदौर है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला यहाँ पर हरदा आ जाता है। फिर यहाँ पे हम बात करें कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला हरदा है। फिर जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा तहसील कौन सा है? तो यहाँ पर इंदौर है। फिर जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटी तहसील कौन सी है? तो अजयगढ़ यहाँ पर जो है कि पन्ना में है। ये इसके जिले हैं, ये भी आपको याद रखना होगा। चलिए अब हम बात करते हैं कि मध्य प्रदेश की साक्षरता दर क्या है जनगणना 2011 के आधार पर। तो देखिए मध्य प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? तो जबलपुर है, जिसका यहाँ पर साक्षरता का जो परसेंटेज है वो बयासी दशमलव पाँच परसेंट है। मध्य प्रदेश का सबसे न्यूनतम साक्षर जिला कौन सा है? तो ये अलीराजपुर है, जो कि यहाँ पर थर्टी सेवन दशमलव दो परसेंट है। इसी वजह से जो इंदौर संभाग है वो सबसे कम साक्षर माना जाता है, क्योंकि अलीराजपुर का जो परसेंटेज है वो उसे बहुत न्यून कर देता है। अलीराजपुर न केवल प्रदेश का अपितु पूरे भारतवर्ष का सबसे न्यूनतम साक्षर जिला की श्रेणी में आता है। फिर प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? तो प्रदेश की साक्षरता दर सत्तर दशमलव छः तीन परसेंट आती है। फिर प्रदेश में पुरुषों की साक्षरता दर कितनी है? तो पुरुषों की साक्षरता दर दर यहाँ पर अस्सी दशमलव पाँच तीन परसेंट आता है। फिर महिलाओं की साक्षरता दर की बात करते हैं हम यहाँ पर, तो हम पाते हैं कि sixty point zero two percent आ जाता है। साक्षरता की श्रेणी में अगर हम बात करें प्रदेश का राज्य में कुल कितना, मतलब राज्य का कुल कौन सा रैंक है, तो ये पच्चीसवें नंबर पर स्थान रखता है पूरे देश में। देखिए पच्चीसवें नंबर पर स्थान रखना मतलब कोई अच्छी सिचुएशन नहीं है राज्य की। पुरुष सर्वाधिक पुरुष साक्षर जिला कौन सा है? तो इंदौर है। सर्वाधिक महिला साक्षर जिला भोपाल है। न्यूनतम साक्षर जिला अलीराजपुर है। न्यूनतम महिला साक्षर जिला भी अलीराजपुर ही है। अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश की जनसंख्या संबंधी तथ्य क्या क्या हैं। तो देखिए मध्य प्रदेश की जो पूरी जनसंख्या है 2011 की जनगणना के आधार पर ये नौ करोड़ मतलब नौ दशमलव टू पाँच करोड़ है। मतलब यहाँ पर ये नौ करोड़ पच्चीस लाख लोग मध्य प्रदेश में निवास करते हैं 2011 की जनगणना के आधार पर।
अभी वर्तमान में। फिर देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें कि देश की कुल जनसंख्या कितनी है, तो देश की कुल जनसंख्या जो है यहाँ पर देश की कुल जनसंख्या का ये छः प्रतिशत आता है आंकड़ा। पुरुषों की जनसंख्या कितनी है पूरे आंकड़ों के आधार पर, तो देखिए पुरुषों की जो जनगणना 2011 की जनगणना के आधार पर पुरुषों की जो संख्या थी मध्यप्रदेश में वो है यहाँ पर इक्यावन दशमलव आठ प्रतिशत थी, और वहीं महिलाओं की जो जनसंख्या थी वो यहाँ फोर्टी एट दशमलव दो परसेंट रही थी यहाँ पर 2011 की जनगणना के आधार पर। जनसंख्या की दृष्टि से देश में कौन सा स्थान है, तो जनसंख्या की दृष्टि से मध्यप्रदेश का पांचवा स्थान आता है। अब मध्यप्रदेश की जो जनसंख्या जनसंख्या घनत्व संबंधी तथ्य क्या आते हैं, तो देखिए जनसंख्या घनत्व की बात जब हम करते हैं तो आप ये मान के चलिए कि जो एक वर्ग किलोमीटर का जो क्षेत्र होता है उस एक वर्ग किलोमीटर में जितने लोग रहते हैं उसी को यहाँ पर जनसंख्या घनत्व माना जाता है। तो सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, तो भोपाल है। यहाँ पर एक वर्ग किलोमीटर में आठ सौ चौवन लोग निवास करते हैं। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला यहाँ पर डिंडौरी है, जो कि मात्र यहाँ पर चौरानवे लोग निवास करते हैं पूरे एक वर्ग छः किलोमीटर के क्षेत्र में। देखिए इसे कैसे समझा जा सकता है, तो देखिए सपोज that आप मान के चलिए कि ये एक पूरा क्षेत्र है जिसका यहाँ पर एरिया कितना है, वन किलोमीटर स्क्वायर। इस क्षेत्र में कुल मिलाकर के यहाँ पर चौरानवे लोग रहते हैं अलग-अलग जगहों पर, ये ऐसा माना जाता है। और दूसरा क्या है यहाँ पर डिंडोरी के लिए, और अगर हम बात करें यहाँ पर कि मध्यप्रदेश भोपाल के लिए, तो यहाँ पर आप पाएंगे कि आठ सौ चौवन लोग रहते हैं पूरे के पूरे एक वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में। इसे यहाँ पर घनत्व कहा जाता है, जनसंख्या घनत्व कहा जाता है। फिर जो पूरे राज्य की अगर हम बात करें मध्यप्रदेश की, तो मध्यप्रदेश राज्य की जनसंख्या घनत्व कितना है, तो ये 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर की श्रेणी में आता है। मतलब 236 लोग एक वर्ग किलोमीटर में निवास करते पूरे मध्यप्रदेश की बात करते हैं तब। तो जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से मध्यप्रदेश में कौन सा स्थान है, मध्यप्रदेश का कौन सा स्थान है देश में, तो ये इसका सत्रहवां स्थान है। तो देखिए सत्रहवां स्थान किस प्रकार है यहाँ पर जनसंख्या घनत्व के मामले में, जनसंख्या की दृष्टि से पांचवा स्थान है, क्षेत्रफल की दृष्टि से यहाँ पर दूसरा स्थान है। और इसके बाद एजुकेशन के मामले में बात करें हम साक्षरता के दर में, तो ये यहाँ पर पच्चीसवां स्थान रखता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर लिंगानुपात के संबंध में तथ्यों की। देखिए लिंगानुपात को यहाँ पर सेक्स रेशियो कहा जाता है। तो सेक्स रेशियो की बात करते हैं तो क्या होता है कि एक हज़ार पुरुषों पर होने वाली महिलाओं की संख्या को यहाँ पर कहा जाता है सेक्स रेशियो। ठीक है, एक हज़ार महिला पर कितनी महिला हैं उसे यहाँ पर सेक्स रेशियो कहा जाता है। तो जो प्रदेश का जो लिंगानुपात है वो यहाँ पर एक हज़ार महिलाओं पर एक सॉरी एक हज़ार पुरुषों पर नौ सौ तीस महिलाएं हैं। 2011 की जनगणना के आधार पर आधार पर मतलब यदि राज्य में एक हज़ार बच्चे जन्म लेते हैं तो महिला जो लड़कियां हैं उनकी जो जन्म होने की जो दर है वो यहाँ पर 930 है। ये ऐसा माना जा सकता है यहाँ पर कि एक हज़ार पुरुषों पर 930 महिलाएं हैं। फिर सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, तो सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला यहाँ पर बालाघाट है। यदि बालाघाट में एक हज़ार बच्चे जन्म लेते हैं तो वहाँ पर महिलाएं हैं जो कि एक हज़ार इक्कीस जन्म लेती हैं।
न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पर भिंड आता है। भिंड में क्या है दर? तो एक हज़ार यदि पुरुष लड़के जन्म लेते हैं तो यहाँ पर 836 लड़कियाँ जन्म लेती हैं। फिर राजकीय दशकीय वृद्धि दर क्या है? मतलब एक दशक में कुल कितना प्रतिशत यहाँ पर वृद्धि हुई है लिंगानुपात में या जनसंख्या में? तो देखिए यहाँ पर जनसंख्या में अगर हम बात करें 2001 से लेकर के 2011 में, तो यहाँ पर ये जो के यहाँ पर जो जनसंख्या में वृद्धि हुई है वो यहाँ पर हुई है बीस दशमलव तीन प्रतिशत यहाँ पर वृद्धि हुई है। मतलब मान के चलिए कि यदि यहाँ पर 2001 में मध्यप्रदेश की जनसंख्या 100 लोगों की थी तो यह 2011 में बढ़ करके यहाँ पर 120.3 हो गई, मतलब 120 लोगों की जनसंख्या हो गई, ये आप मान के चलिए। फिर सर्वाधिक जनसंख्या दर वाला जिला कौन सा है? तो इंदौर है, जहाँ पर जनसंख्या पूरे मतलब पूरा मध्यप्रदेश की जो जनसंख्या है उसका लगभग 32.6% लोग मध्य इंदौर में निवास करते हैं। फिर न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला अनूपपुर है, जो कि पूरे मध्यप्रदेश की जनसंख्या का 12.3% लोग अनूपपुर जिले में निवास करते हैं। पुरुष वृद्धि जनसंख्या की वृद्धि दर क्या रही? तो देखिए पुरुषों की जो वृद्धि दर रही है वो रही है 19.6% और महिलाओं की वृद्धि दर यहाँ पर 21% रहा है। तो कह सकते हैं कि जो महिलाओं की जो वृद्धि दर है वो यहाँ पर एक पॉजिटिव मैसेज दे रही है। फिर प्रदेश की जो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि है वो क्या मतलब सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि किस दशक में हुआ है? तो प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि 61 से लेकर के 71 का जो सेंसस था उस दरमियान यहाँ पर वृद्धि हुआ था, जो कि यहाँ पर 29.28% रहा है। न्यूनतम वृद्धि दर कब था? तो 2011 से लेकर के 2021 का जो जनगणना था उस जनगणना में मध्यप्रदेश का जो जनसंख्या का जो वृद्धि दर है वो यहाँ पर सबसे कम रहा था। कितना रहा था? तो twenty two, sorry, two point four percent रहा था। तो ये इसके फैक्ट थे। तो देखिए ये जो आंकड़े हैं ना दोस्तों, जो लास्ट वाला न्यूनतम दर वाला जो कि 11 से लेकर 21 की बात कर रहा है, ये पूरे वह मतलब कई जगहों पर आप देखेंगे, कई राज्यों के आंकड़े देखेंगे तो वहाँ पर ये न्यूनतम ही रहा था, क्योंकि इसी यही एक समय था जब यहाँ पर वर्ल्ड वॉर चल रहा था और बहुत सारे ऐसे आ, मतलब आंदोलन चल रहे थे देश के अंतर्गत, जो कि एक मतलब कह सकते हैं कि देश में बहुत ही ज़्यादा एक अव्यवस्था फैली हुई थी। इस वजह से यहाँ पर एक कारण ये भी माना जाता है कि इस वजह से ये वाला जो समय काल था, इस समय काल में जनसंख्या कम रही है। तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैंने आप लोगों को क्या क्या पढ़ाया मैं एक बार रिकॉल करा देता हूँ। मैंने बताया मध्यप्रदेश के संबंधित जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट है उसमें हमने ज्योग्राफिकल जो भी इंडिकेशन है वो समझे, मतलब लोकेशंस को समझा, मध्यप्रदेश से संबंध में जो भी यहाँ पर ज़िले हैं वो समझे, यहाँ पर कौन से बड़े ज़िले कौन से छोटे ज़िले हैं ये समझे हमने आप पे। मध्यप्रदेश के जो ज़िले किन राज्यों के साथ सीमा बनाते हैं ये भी जाना हम लोगों ने इस वीडियो के माध्यम से। साक्षरता दर के बारे में जानकारी प्राप्त करी हमने। फिर इसके साथ साथ हमने यहाँ पर जो जनसंख्या घनत्व है वो जाना, और इसके साथ हमने फिर बाद में जो इसके बाद जो लिंगानुपात है वो जाना। इन सभी जानकारियों को मैंने आप लोगों को पहुंचाने की कोशिश करी। I hope, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये जो इन्फॉर्मेशन है वो बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा आप लोगों के एग्ज़ाम के लिए।
दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप इसे जो हमारा चैनल है उसे सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन बटन दबा दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास नोटिफिकेशंस आ जाए। दोस्तों, एक संशोधन किया है मैंने समय काल में, जो समय काल रहेगा वो छः से सात तो रहेगा, लेकिन ये समय अब सुबह कर दिया जाएगा। आप लोगों को जो वीडियो है मैं सुबह अपलोड करूँगा ताकि शाम को मेरा एक जो सात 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 से साढ़े सात बजे के मध्य एक यूपीएससी की सीरीज आता है, सुबह मैं ये mppsc के लिए वीडियो अपलोड करूँगा और एक दिन में दो से एक दो दिन के गैप के, हर दो दिन के गैप में आप लोगों को एक मेंस के लिए आंसर राइटिंग के लिए एक टॉपिक मिलेगा, एक प्रश्न रहेगा जिसको आपको समझाया जाएगा, वो आपको मदद करेगा। तो फिर से मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, यदि आप चाहते हैं कि आपको इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त हो तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका नाम है WisdomHub Study. वहां से जाकर के आप इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। फेसबुक पर मेरा एक पेज है जिसका नाम है अंकित सिंह unacademy, उसे ज्वाइन कर सकते हैं आप। आपको वहाँ पर दिन भर में जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट current affairs होते हैं वो पोस्ट की जाती है, आंसर राइटिंग पोस्ट की जाती है वहाँ पर, ताकि आपको मदद हो सके कि किस प्रकार से आंसर राइटिंग की जाती है। unacademy पर मेरे द्वारा तीन सौ ज़्यादा वीडियोस बनाए गए हैं, ट्वेंटी नाइन कोर्सेज डिजाइन की गई है जो कि आपको ज़्यादा फायदेमंद पहुंचा सकती है। उसका लिंक आपके सामने प्रस्तुत किया गया है, आप इसे जाकर के देख सकते हैं। WisdomHub Study चैनल पर ही मेरे द्वारा UPSC 2020 current affair prelims fact series बनाई गई है जिसमें पचास से ज़्यादा वीडियोस हैं, आप उन्हें भी जाकर के देख सकते हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा फायदेमंद पहुँचाएगा। ये सारे वीडियोस यूपीएससी के साथ साथ mppsc में भी और जो भी अन्य एग्जामिनेशन होते हैं उसमें फायदेमंद पहुँचाएगा। दोस्तों, ये जो आपका एमपी एक परिचय नाम से जो कोर्स मैं चला रहा हूँ, इसमें आप प्रतिदिन इस वीडियो को शाम को छः से साढ़े छः बजे के मध्य प्राप्त कर सकते हैं हमारे WisdomHub Study चैनल पर। जिसके लिए आपको करना है बस ये कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ छः से साढ़े छः बजे के मध्य आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप तुरंत ही इस वीडियो को देख सकें। दोस्तों, ये जो वीडियो है इसके इसे अपने पास ही ना रखें, दोस्तों के साथ शेयर करिए और जहाँ भी जरूरत पड़े आपको जो भी डाउट्स होता है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके साथ कि चौबीस घंटे के अंतर्गत रिप्लाई दें और आपको संतुष्ट करें। फिर से मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। Have a good day. जय हिंद, जय भारत।